अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे chapter number nine areas and volume की exercise number nine point one. Last time हम हमने नाइन पॉइंट वन एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर एट के जो रिमेनिंग पार्ट्स थे part number four, five and six को कर लिया था कंप्लीट। आज हम इसका स्टार्ट करेंगे question number nine. Question number nine की अगर आप लोग स्टेटमेंट की तरफ आएँ तो वहाँ पे उन्होंने लिखा हुआ है कि the front of a house is in the shape of an equilateral triangle. यहाँ पे उन्होंने कह दिया इक्विलेटरल ट्रायंगल है, उसका जो फ्रंट है, हाउस की जो फ्रंट साइड है जहाँ से हम दरवाज़ा खोल के अंदर जाते हैं वो साइड आपके पास उन्होंने कहा है कि वो इक्विलेटरल ट्रायंगल की फॉर्म में। इक्विलेटरल मतलब कि उसके तीनों साइड्स इक्वल है। With the measure of one side is ten meter, find the height of the house. हमने हाइट फाइंड करनी है कि टोटल हाइट उसकी कितनी है, जबकि उन्होंने एक साइड उसकी दे दी है टेन मीटर है। इक्विलेटरल का मतलब है कि तीनों साइड्स बराबर है, तो इसका मतलब है ये वाली साइड भी टेन मीटर होगी और ये वाली साइड भी आप लोगों के पास टेन मीटर होगी। उन्होंने कहा है हमने हाइट फाइंड करनी है, टोटल हाइट हमारे पास कितनी है। तो टोटल हाइट जो मैंने फाइंड करनी है उसे मैं वेरिएबल एक्स का नेम दे देती हूँ। वेरिएबल एक्स से मैंने डिनोट कर दिया कि एक्स का जो आंसर होगा वो इसकी टोटल हाइट होगी। उसके अलावा आप लोग यहाँ पे इसे वेरिएबल के नेम से शो कर दें, यानी कि ए, बी और सी इस तरह के नेम्स दे दें, ए, बी, सी, और ये वाला जो पॉइंट है ना आपका, इस पॉइंट को मैंने कह दिया ये डी है। ठीक है, उन्होंने कहा है कि ये वाली जो आप लोगों के पास है जो ट्रायंगल है ये पूरा डी है, मतलब ये डी आपके पास ये वाला पॉइंट है, लेकिन यहाँ से लेकर यहाँ तक जो उसकी लेंथ है ना बी सी की वो है टेन मीटर। ठीक है, तो आप लोगों के पास जो पाइथागोरस थ्योरम हम यूज़ करते हैं वो हम इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए तो यूज़ ही नहीं करते, वो हम करते हैं राइट एंगल ट्रायंगल के लिए। तो राइट एंगल कब होगा? जब उसका एक एंगल नाइन्टी डिग्री का हो। तो अगर आप इस सेंटर वाली लाइन को देखें, अगर मैं इतना ट्रायंगल यहाँ से निकाल दूँ तो ये वाला जो ट्रायंगल है ये आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है ना, और दूसरा अगर मैं इस पार्ट को निकाल दूँ तो ये वाला भी राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। तो आपने एक ट्रायंगल को यूज़ करते हुए x की वैल्यू को फाइंड कर लेना है। ठीक है, सबसे पहले आप आ जाएं, जो हमारे पास गिवन है हम वो लिख देते हैं, A B C is equilateral triangle. ये हमारे पास जो ए बी सी है ये है इक्विलेटरल ट्रायंगल है, जिसमें आपके पास measurement of B C, measurement of A C and measurement of A B equals to ten meter है, जो कि फिक्स है। उन्होंने कहा इक्विलेटरल है मतलब एक साइड है, एक साइड की जो मेजरमेंट होगी बाकी दोनों साइड्स की भी वही मेजरमेंट होगी। Measurement of B C equals to ten meter है, जो कि उन्होंने हमें गिवन की हुई है वन साइड की। ठीक है, नेक्स्ट आप आ जाएं, अगर एक साइड की इतनी है तो दूसरी आपके पास measurement of तो ये आपके पास आ जाएगा टेन मीटर। नेक्स्ट उन्होंने कहा हुआ है कि आप लोगों ने जो फाइंड करना है वो हमें एक ट्रायंगल चाहिए। एक ट्रायंगल मतलब इसकी तो टेन मीटर मेजरमेंट है हमारे पास, दूसरा हमारे पास इतने एरिए की, मतलब इतने पोर्शन की, क्योंकि ये इसकी बेस बनेगी ना इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूँ तो ये इसकी बेस बनेगी, तो इतने की मेजरमेंट क्या होगी वो हमने फाइंड करनी है। ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन दोनों सेम है, मतलब सेम लेंथ के आपके पास हैं, और टोटल अगर आप लोगों के पास टेन है, टेन मीटर को अगर मैं टू पे डिवाइड कर दूँ, क्योंकि टू है पोर्शन, टू पे डिवाइड कर दूँ तो आपके पास फाइव आ जाएगा, मतलब कि एक साइड की आप लोगों के पास फाइव मीटर आएगी बेस, दूसरी साइड की भी फाइव मीटर और फाइव प्लस फाइव आप लोगों के पास टेन मीटर हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट आप लोगों ने यही लिखना है कि ए डी जो है वो परपेंडिकुलर है बी सी पे, परपेंडिकुलर का साइन होता है ये, और यहाँ पे मैंने ये लिखा है कि ये वाला जो ए डी है बी सी के ऊपर आके उसने स्ट्रेट लाइन एक ड्रॉ की है, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, तो उसे मैंने परपेंडिकुलर के साइन से शो कर दिया है। नेक्स्ट आप लोगों ने करना ये है कि आप लोगों ने जो जैसे मैंने यहाँ पे आपको रफली थोड़ा सा बताया, इसे आप लोगों ने इस क्वेश्चन के अंदर भी राइट करना है कि आप लोगों ने इसे किस तरीके से सॉल्व करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे लिख दें कि measurement of C D equals to measurement of B D. क्यों मैंने ये लिखा है वो देखें, मेजरमेंट ऑफ बी डी ये है आपके पास, ये अब आप भूल जाएं, और मेजरमेंट ऑफ सी डी ये है आपके पास, ठीक है। ये दोनों की मेजरमेंट्स इक्वल है और इन्होंने यहाँ पे आपके पास टोटल इसकी कितनी दी हुई है, टेन दी है, और मैंने अभी आपको बताया कि अगर आप उसे टू पे डिवाइड करेंगे तो वो आपके पास इन दोनों की मेजरमेंट्स आ जाएंगी। टू फाइव ज़ा, तो मतलब फाइव मीटर आप लोगों के पास इस साइड की भी है और फाइव मीटर आपके पास इस साइड की भी लेंथ है। ओके, नेक्स्ट है आपने अब इसके ऊपर यूज़ करना है पाइथागोरस थ्योरम। और एक और चीज़ आप लिख लें, ये जो मैंने वेरिएबल एक्स लेट किया है इसे भी आप लिख लें, measurement of A D equals to x. Using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem को यूज़ करें। मैंने सिर्फ इस ट्रायंगल पे यूज़ करना है, ये जो आपके लेफ्ट साइड पे, राइट वाले साइड पे नहीं, आप राइट पे भी कर सकते हैं, आपकी अपनी मर्जी है। लेफ्ट पे मैं यूज़ करूँगी तो आपके पास हाइपोटेन्यूज क्या बन रहा है, A B, measurement of A B square equals to base आपके पास क्या बन रही है, B D, measurement of B D square plus ए डी आपके पास ऑल्टीट्यूड बन रहा है, measurement of A D square. Values put कर दें और उसे सिंप्लीफाई कर दें, आप लोगों के पास इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। करना ये ए बी का आंसर क्या है आपके पास, ए बी की वैल्यू है आप लोगों के पास, अगर आप यहाँ से देख ले तो वो टेन मीटर है, टेन मीटर मतलब आप जस्ट टेन राइट कर दें। बी डी, बी डी की वैल्यू आपके पास क्या आई थी, फाइव। नेक्स्ट है ए डी, ए डी हमने फाइंड आउट करना है। टेन का स्क्वायर हंड्रेड, फाइव का square twenty five, measurement of A D की वैल्यू हमने फाइंड करनी है। ट्वेंटी फाइव जो है मेजरमेंट ऑफ ए डी के साथ प्लस हो रहा है तो दूसरी साइड पे जाके क्या हो जाएगा, minus hundred minus twenty five equals to measurement of A D का स्क्वायर। आप हंड्रेड में से ट्वेंटी फाइव को कर दें माइनस, आपके पास आ जाएगा सेवेंटी फाइव और ये आपके पास आ जाएगा measurement of A D whole square की वैल्यू। हमें चाहिए है सिंपल ए डी की वैल्यू जिसका स्क्वायर ना हो, तो हम वो क्या करेंगे, अब इसका यहाँ पे स्क्वायर रूट ले लेंगे। स्क्वायर रूट को सॉल्व करने से आप लोगों के पास इसका आंसर आ जाएगा। Taking square root on both sides, दोनों साइड्स पे आप लोग इसका स्क्वायर रूट ले लें तो आप लोगों के पास इसका आंसर आ जाएगा। फर्दर इसे मैं इस साइड पे सॉल्व कर रही हूँ, आप लोग देख लीजिए। सेवेंटी फाइव है, सेवेंटी फाइव का स्क्वायर रूट आ गया equals to measurement of A D का स्क्वायर आ गया। स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल, सेवेंटी फाइव है तो सेवेंटी फाइव का आपने क्या करना है, एल सी एम लेके चेक कर ले। फाइव वन ज़ा फाइव, टू हो जाएगा फाइव के साथ ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और थ्री वन ज़ा थ्री। मतलब आपके पास फाइव की पावर टू, क्योंकि टू है ना, ये टू टाइम्स है इसलिए फाइव की पावर टू और साथ में थ्री वैसे क्योंकि थ्री की पावर आपके पास वन है। Measurement of A D square square root से कैंसिल हो जाएगा, लेकिन थ्री के ऊपर कोई पावर नहीं है, इसका मतलब है स्क्वायर रूट थ्री के ऊपर से कैंसिल नहीं होगा, सिर्फ फाइव स्क्वायर रूट से बाहर आ जाएगा। मेजरमेंट ऑफ ए डी का ये आंसर आ गया, जो कि हमने फाइंड करनी थी कि हाइट क्या है आप लोगों के, आप लोगों के नहीं इस क्वेश्चन के हाउस की, वो आपके पास आ गई है five square root three metre.
और ये आंसर है आप लोगों के पास क्वेश्चन नंबर नाइन का, जो कि आज हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व कर लिया है कंप्लीट। इस तरह आप लोगों का आज हो गया है क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट और इसके साथ आप लोगों ने एक्सरसाइज नाइन पॉइंट वन को कर लिया है कंप्लीट। I hope आपको इस पूरी एक्सरसाइज के अच्छे से तरीके से समझ आ गई होगी। इसमें सिर्फ हमने एक ही फॉर्मूला, एक ही थ्योरम को यूज़ किया है, वो है हमारे पास पाइथागोरस थ्योरम। आपको पाइथागोरस थ्योरम की अगर स्टेटमेंट याद है, आपको उसका कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आप इसके कोई अनसीन क्वेश्चन भी अगर आप लोगों के पास आ जाता है तो आप उसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो I hope आपको इस पूरी एक्सरसाइज में कोई मसला नहीं हुआ होगा, लेकिन अगर आपको फिर भी किसी भी पॉइंट पे कोई भी मसला हुआ तो आप मुझसे पूछ लिया करें, मैं आपको बता दिया करूँगी। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आपका क्या रिस्पॉन्स है, आपको किस हद तक ये समझ आ रहा है या आपकी क्या मिस्टेक्स, मतलब मेरी क्या मिस्टेक्स हैं और आपके क्या इश्यूज़ हैं जिन्हें मैं रिजॉल्व कर सकूँ। Thank you so much.